नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में और मैं हूं आपके साथ Vaishali Sharma. दिन भर की तमाम खबरों के बाद अब वक्त हो चुका है हल्द्वानी की कुछ खबरों का, तो चलिए बढ़ते हैं पहली खबर की तरफ। हल्द्वानी रेलवे स्टेशन पर होटल में काम करने वाले कुक का शव मिला है। बता दें, सूचना पर पहुंची पुलिस ने होटल के कार्ड के जरिए उसकी शिनाख्त की। मौके से एक सुसाइड नोट भी बरामद हुआ है। नैनीताल रोड स्थित एक होटल में नौकरी करने वाले युवक की रेलगाड़ी से चपेट में आने से मौत हो गई। बता दें, अल्मोड़ा निवासी 30 वर्षीय दीपक बिष्ट करीब 3 महीने से टेढ़ी पुलिया स्थित hotel lemon park में बतौर कुक काम कर रहा था। मामला प्रेम प्रसंग से जुड़ा है। फिलहाल स्वजनों की तरफ से युवती के विरुद्ध कोई तहरीर नहीं दी गई है। हल्द्वानी की ट्रांसपोर्ट नगर पुलिस ने 20 लीटर कच्ची शराब के साथ एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। पुलिस के मुताबिक एसएसपी के निर्देश पर चांदनी चौक के पास चेकिंग अभियान चलाया गया। इस दौरान एक व्यक्ति ने पुलिस को देखकर भागने का प्रयास किया। टीम ने आरोपी को पकड़कर उसकी तलाशी ली तो उसके पास से 20 लीटर कच्ची शराब मिली। पूछताछ में आरोपी ने अपना नाम विक्रम सिंह निवासी चांदनी चौक बताया है। आरोपी के खिलाफ आबकारी एक्ट में मुकदमा दर्ज किया गया। बनभूलपुरा पुलिस ने मारपीट के आरोप में 4 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस के मुताबिक सगीर निवासी काबुल का बगीचा ने दी तहरीर में कहा कि उसका बेटा साबिर दादी के घर जा रहा था, जहां रास्ते में अन्नू, फरमान, सलमान और साहिल ने बेटे से गाली गलौज कर मारपीट की। इससे साबिर गंभीर रूप से घायल हो गया है। वहीं साबिर का सोबन सिंह जीना बेस में उपचार चल रहा है। पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज जांच शुरू कर दी है। हल्द्वानी में कार दिलाने के नाम पर एक व्यक्ति से 1,90,000 रुपए की ठगी कर ली गई। पीड़ित व्यक्ति ने मामले की शिकायत पुलिस को दी है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पुलिस के मुताबिक गली नंबर 5 निवासी राघव बिष्ट की ओर से तहरीर मिली है। उनका कहना है कि उसने एक पुरानी कार को खरीदने के लिए आजाद अंसारी के माध्यम से सिरसा हरियाणा निवासी साहिल गाबा नामक व्यक्ति से संपर्क किया। दोनों के बीच कार खरीदने का सौदा 1,90,000 रुपए में तय हुआ। रुपए ट्रांसफर किए जाने के बाद आरोपी साहिल गाबा ने कार देने से इनकार कर दिया। कहना है कि आरोपी से संपर्क करने पर गाली गलौज के साथ जान से मारने की धमकी भी दी जा रही है। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। बनभूलपुरा थाना अध्यक्ष नीरज भाकुनी के नेतृत्व में गठित पुलिस टीम ने बीती रात शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए चेकिंग अभियान चलाया था। इसी दौरान लाइन नंबर 18 में सरकारी सस्ते गल्ले की दुकान के सामने से एक स्मैक तस्कर को गिरफ्तार किया गया है। जानकारी के मुताबिक स्मैक तस्कर की पहचान लाइन नंबर 18 के वार्ड नंबर 24 निवासी आमिर अहमद उर्फ छोटू के रूप में हुई है। अभियुक्त की उम्र 35 साल बताई जा रही है और उसके पास से 20.80 ग्राम स्मैक बरामद की गई है। हल्द्वानी की मुख्य खबरों में बस इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए JJN News के साथ। धन्यवाद।